जय khatushyam दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHIUPAY में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आज मैं बताऊंगी, अगर आप khatu shyam बाबा के मंदिर जा रहे हैं तो आपको सारी जानकारी वहाँ की होनी चाहिए, वहाँ क्या मंदिर है और वहाँ आसपास क्या मंदिर हैं और हमें क्या ले जाना है, हर चीज़ का मैं आज आपको बात करूँगी। वीडियो अच्छी लगे, उपयोगी लगे तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को, जो आगे भी आपको सभी वीडियो मिलती रहें। जैसा कि <laughs> khatushyam बाबा जो हैं वो कलयुग के देवता माने जाते हैं। khatu shyam बाबा को शीश का दानी भी कहा जाता है। khatu shyam बाबा हारे का सहारा हैं और khatu shyam ji को कलयुग का भगवान भी माना जाता है। khatu shyam ji का मंदिर <laughs> राजस्थान के सीकर जिले में स्थित है। khatu shyam ji हिंदुओं के एक लोकप्रिय देवता हैं और जो कि रिंगस टाउन पर इनका मंदिर है। रिंगस टाउन से 18 किलोमीटर की दूरी पर है इनका मंदिर, जो कि सीकर और जयपुर हाईवे के बीच में स्थित है। रिंगस khatu shyam मंदिर के निकट रेलवे स्टेशन भी है। आप जहां रेलवे, रेलवे से जाना चाहें तो रेलवे से भी जा सकते हैं आप। और khatu shyam के मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको सबसे पहले रिंगस ही पहुंचना होगा। उसके बाद आप कार या बस के द्वारा khatu shyam ji के मंदिर पहुंच सकते हैं। जैसे ही आप रिंगस पहुंचे, वहां पर बाबा की छड़ी मिलती है, वो ज़रूर ख़रीदें और उसे लेकर ही बाबा के द्वार पर जाएं। उसकी मैं अलग वीडियो भी बनाऊंगी, आपको बताऊंगी कैसे कैसे जाना चाहिए, जो बाबा एकदम ही सुन लेते हैं। तो मैंने इससे पहले बताया है कि बाबा का रहस्य, बाबा कैसे जन्म, बाबा की उत्पत्ति कैसे हुई, बाबा कैसे जन्म लिया, बाबा ने क्या हुआ, सब मैंने बाबा का रहस्य की एक वीडियो डाल रखी है, वो भी आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बाबा सबकी मुरादें पूरी करते हैं, जब भी तो इन्हें कहते हैं लगदाता। तो आज चलो अब टॉपिक पे आती हूँ मैं कि कैसे कैसे जाया जाता है। जैसा कि मैंने बताया कि रिंगस से हम 18 किलोमीटर की दूरी पे है बाबा खाटू श्याम का मंदिर, वहाँ पहुँच जाते हैं। तो अब बताती हूँ मैं कि पूजा की विधि क्या है, नियम क्या होते हैं। हारे के सहारे बाबा हैं हमारे। khatu shyam बाबा की पूजा हर महीने की द्वादश के दिन होती है। जो इस दिन श्री khatu shyam ji की पूजा करता है वो मनुष्य भगवान की कृष्ण जी की पूजा करता है, और जो श्री कृष्ण की पूजा करता है वो भवसागर से पार हो जाता है। ऐसी मान्यता है कि यदि कोई भक्त खाटू श्याम बाबा जी के मंदिर के में लगातार 5 द्वादश को व्रत रखकर उनकी सच्ची भक्ति से पूजा करता है तो उसके सारे काम बिगड़े हुए सब पूरे हो जाते हैं। तो पूजा सामग्री क्या है, अब उस पर आ जाती हूँ। एक मुट्ठी चावल लेना है आपको, बिना टूटा हुआ हो, और घी का दीपक, खीर, चूरमे का लड्डू और एक मीठा पान, रोली और अक्षत, ये सब ही सामान लेने हैं। एक बार और बोल देती हूँ, एक मुट्ठी चावल बिना टूटा हुआ, बिना टूटा हुआ ही होना चाहिए, खंडित कभी भी हमें पूजा में नहीं लेना चाहिए। घी का दीपक हो, खीर हो, चूरमे का लड्डू, एक मीठा पान, रोली और अक्षत। शाम के समय गो पूजा करते हुए चौकी बनाकर इन सभी सामग्रियों को रखकर ज्योति जलाकर उसमें पांच बार देसी घी की आहुति देते हुए खाटू श्यामाय नमः का जाप करते रहना है। रोली और अक्षत मिलाकर ज्योति में अर्पण करें। उसके बाद पांच चूरमे के लड्डुओं की आहुति देनी होती है। ये हो गई बाबा की पूजा। अब मैं बताती हूँ कि किस मन किस समय दर्शन खुलते हैं बाबा के। सर्दियों के मौसम में दर्शनार्थी जो होते हैं, दर्शन करने के लिए जाते हैं, वो मंदिर को प्रातः काल पाँच बजे से दस बजे तक खोला जाता है और शाम को चार बजे से मंदिर खोला जाता है और रात्रि नौ बजे तक भक्तों को दर्शन कराए जाते हैं। यही गर्मियों में प्रातःकाल साढ़े चार बजे से खोल दिया जाता है और नौ बजे तक रात को दर्शन होते हैं। शाम को चार बजे से दस बजे तक खोला जाता है। श्याम मंदिर आपको मैंने पहले ही बता दिया कहाँ पर है, खाटू श्याम नामक गांव में है और राजधानी जयपुर जो है वहाँ से अस्सी किलोमीटर पड़ता है और वहीं दिल्ली से आपको तीन सौ किलोमीटर की दूरी पर पड़ता है। और वहाँ पर क्या है घूमने के लिए आसपास में स्थान, ये भी ज़रूर जानिए, क्योंकि एक वहाँ पर वो भी है मंदिर भी और भी हैं वहाँ पर। जैसे कि आप खाटू श्याम के मंदिर के दर्शन करने जाएंगे तो वहाँ पर ही आसपास घूमने में जीर्ण मंदिर है, जीर्ण मंदिर आप घूम सकते हैं। सालासर मंदिर है बालाजी का, वो सौ किलोमीटर दूर है खाटू श्याम से। गायत्री मंदिर है, वो खाटू श्याम बारबरिक मंदिर परिसर से के पास ही मतलब बना हुआ है, श्रद्धालु जाते भी हैं वहाँ पर। हनुमान मंदिर है वहाँ पर, और लक्ष्मणगढ़ किला है, सीकर है, हर्षनाथ है मंदिर है, देवगढ़ है और दाता रामगढ़ है। बहुत से इस पिकनिक स्पॉट भी हैं जयपुर में, आप वहाँ भी घूम सकते हैं। और बस यही होता है ना कि कहीं जाते हैं तो ये लगता है कि हम इतनी दूर आए हैं, कुछ ना कुछ और भी घूमते हुए चलें, हर चीज़ यहाँ की देखते हुए चलें। तो इसी वजह से जानकारी ज़्यादा जुटाई जाती है कि हम बाबा के दर्शन तो आए हैं और भी जो यहाँ पे स्पॉट हैं, पता नहीं कब का कब जाना होता है। बहुत से लोग दूर से आते हैं, बहुत विदेशों से, बाहर से आते हैं, तो उनका थोड़ा सा ज़्यादा सोचा जाता है कि सारे में ही घूम लें वो। तो कब जाना चाहिए? साल में बारह महीने, बारह महीने जाते हैं लोग, पर एक टाइम ऐसा होता है फागुन की इक्यासी के टाइम, जब बाबा कहते हैं ना बसंत में एक तो बाबा बागा पहनते हैं अपना, तब उस टाइम जाना चाहिए। जब बागा उतरता है तो वो हमें मिल जाता है तो बहुत ही शुभ माना जाता है। और क्या होता है वहाँ पर, जैसे कि आप जाएंगे वहाँ पर आपको फागुन के महीने में बहुत बड़ा मेला लगता है वहाँ पर, बहुत वहाँ की बहुत ज़्यादा वो जानी जाती है। अब मैं बताऊंगी कि क्या चढ़ाएं प्रसाद आप। श्री घासु खाटू श्याम बाबा को चढ़ाने जान, जब आप प्रसाद चढ़ाने जाएं तो उसमें प्रसाद में कच्चा दूध सबसे मुख्य माना जाता है। यह बाबा को चढ़ाए जाने वाला पहला प्रसाद था और यह बाबा को सबसे प्रिय भी है।
इसलिए प्रयास करें कि कच्चे दूध का प्रसाद श्याम बाबा को अवश्य ही चढ़ाएं। खीर और चूरमे का भोग बाबा को बहुत ही प्रिय है। दुकान से खरीदें खीर चूरमा के स्थान पर खीर का बना खीर चूरमा, हाँ जी खीर चूरमा मिलता है, वो भी अच्छा रहेगा। खोया मावे की मिठाई बनी हुई हो जैसे पेड़े, मिल्क केक आदि भी चढ़ाया जाता है बाबा को। घी का दीपक जला दें, फिर श्याम बाबा को धूप अगरबत्ती दिखाएं। अब श्याम बाबा को कच्चे दूध से उसके पश्चात भोग प्रसाद सामग्री चढ़ाएं। भोग लगाने के बाद बाबा श्याम की आरती गाते हुए वंदना भी करनी चाहिए। पूजा के अंत में पूजन विधि में अनजाने से मतलब कोई बहुत गलतियां भी हो जाती हैं हमसे, तो क्षमा प्रार्थना जरूर करें। बाबा से कहें बाबा हमारी पूजा पाठ में कोई गलती हो गई हो तो हमें क्षमा कर देना। और बाबा के नाम मैंने आपको बताई थे क्या क्या बाबा के नाम होते हैं, दूसरी वीडियो देख सकते हैं आप। और अब मैं बताऊंगी बाबा के मंत्र, कौन कौन से मंत्र हमें जपने चाहिए। ओम श्याम देवाय नमः, ओम मोरवाय नमः, ओम मोरवी नंदनाय नमः, ओम श्याम दानेश्वराय नमः। तो ये बाबा के मंत्र होते हैं, ये आपको ज़रूर पढ़ने चाहिए, तो बहुत शुभ माना जाता है। वीडियो उपयोगी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में लिखिएगा जय खाटू श्याम, जय हो लखदार के दाता, जय हो हारे का सहारा।